गुजरात के छात्र अब अपने स्कूल और कॉलिजिस से ही स्टैच्यू ओफ यूनिटी को निहार सकते हैं जी हाँ गुजरात की सरकार अब कुछ ऐसा ही करने जा रही है जिसके चलते छात्र सरदार पटेल की शांदार प्रतिमा से रोजाना रूबरू हो सकते हैं आखिर ऐसा क्या करने जा रही है गुजरात सरकार जानने के लिए देखिये रिपोर्ट गुजरात में बनी दुनिया की सबसे उची मूर्ती टैच्यू ओफ यूनिटी लगातार सुर्खियां बटोर रही है 182 मीटर उची सरदार प्रतिमा का दीदार करने देश विदेश से रोजाना कई हजार सेलानी आ रहे हैं जिसकी वज़े से ये देश का सबसे बड़ा परियतन स्थल बन गया है एक बार फिर स्टैच्यू ओफ यूनिटी सुर्खियों में है वज़े है अब राज में पढ़ने वाले शात्रों को इस से जोड़ना जिसके लिए प्रदेश सरकार कुछ ऐसा करने जा रही है जिसके बाद शात्र स्कूल कॉलेज में रहकर भी स्टैच्यू ओफ यूनिटी को देख सकेंगे दरहसल गुजराज सरकार ने लोहपुर सरदार बल्लभाई पटेल की पुनितिति के मौके पर प्रदेश के सभी स्कूल कॉलेजों के परिसर में स्टैच्यू ओफ यूनिटी की प्रकिरतिया या नकल स्थापित करने का फैसला किया है इस बारे में प्रदेश सरकार ने सभी सिक्शन संस्थानों को निर्देश दे दिया है आपको बता दे कि सभी स्कूल कॉलेजों को सरकार की तरफ से ये स्टैची ओफ यूनिटी की प्रकृतियां दी जा चुकी है जो कि इस साल अक्टूबर में एक्ता यात्रा खत्म होने के बाद दी गई थी माना जा रहा है राजी सरकार के इस फैसले का उद्देश चात्रों को सरदार पटेल के व्यक्तित्व से परिचित कराना है साथ ही ये भी बताना कि किस तरह उन्होंने अपने फौलादी इरादों के दम पर भारत को एक्ता के सुत्र में पिरोया था कबर अब्लेट कि रपो